विंडोज आर यहां पे क्या टाइप करके इंटर करूं तो एकसल खुलेगा इस पेलिंग अब तो में लिखिये दिया तो क्या पूछे मेरे को डिलेट कर देना चाहिए था ना फिर से जड़ा बताईए अब तो सब लोग बताई देंगे क्या बोल रहा है यूजर रेक्यमेंडेट सेटिंग में बोल देता हूँ डॉंट मैक चेंज हटा तुम्हारा जरुरत नहीं है मुझे कुछ मुझे एकसल के लास्ट कॉलम पे जाने का है तुम्हें क्या बटन दबाऊंगा कंट्रोल पर प्लस एरो जिदर जाना है उधर का एरो दबा लोगा यह देखिया आखरी में आ गया इधर इधर आ गया इधर इधर आ गया ठीक है आपने कितना बताया था एकसल में कितने कॉलम चलिए मैं सामित करता हूँ कि आपने गलत बताया था यह 256 तो नहीं है यह तो जादा है तो आपने गलत बताया फिर 256 मैं टाइप नहीं किया हूँ चलिए आपका कहना सरवथा उचित है तो कहां तक पढ़े थे हम लोग इंसर्ट पढ़े थे यह डिलीट भी पढ़ लिये थे और यह फर्मेटिंग भी पढ़ लिये थे यह सब हो गया था मेरे को याद आ रहा है कि यह चीजे मैं छोड़ा था चलिए कंडिशनल फर्मेटिंग फर्मेट एज टेबल बाकी इसको इसको आखरी में पढ़ते हैं इस मेनू के ठीक है यह कॉपी कट पेस्ट भी नहीं बताया था ना मैं नहीं बताया हूं मुझे यह बात याद है इनको पढ़ लेते हैं फिर इसको पढ़ लेंगे फिर कॉपी कट पेस्ट वगरा को भी पढ़ लेंगे जो जो चीजे होगा ठीक है तो सबसे पहले यह वाला है ठीक है यह है आटो सम यहाँ पे ठीक है आटो सम को पढ़ने से पहले कुछ इंपोर्टेंट चीज हम समझ लेते हैं ठीक है वो क्या है कि आपको मालूम है कि क्या बोलते हैं सेल किसे कहते हैं मालूम आपको सेल किसे कहते हैं कॉलम और रो के इंट्रसेक्शन से मतलब मेज जब आपस में काड़ देते हैं कैल रो तो एक चौक और डबा बनता है आताकार वही शेल कहलाता है बागी तो कुछ है नहीं सेल में रखा ठीक है, एक सल का सेल कहो, चाहे बैटरी वाला सेल कहो, ठीक है, तो यही है, अब इन जितने सेल आपको दिखाई दे रहा है ना, इस सभी सेल का एक नाम है, मतलब एड्रेस है, इसका सभी का एक यूनीक पता है, अदुत्य है, ठीक, वो कहां आपको मिलेगा, यहाँ पे दिख इसका नाम ये है ठीक है इस cell का क्या नाम है जहां पे मेरा भी mouse pointer है A1 है इसका नाम A2 है इसका नाम A3 है ठीक है इसी तरह से इधर जो row है वो एक दो तिन चार इधर चलते जाएगा ऐसे ठीक है और फिर इधर A, B, C, D चलता जाएगा ये ठीक है ठीक है ये जो है यहां पे आखरी पहुँच गया X, F, D तक ठीक है तो ये है आपका cell address क्या मैं इसको बदल सकता हूँ हाँ मैं बदल सकता हूँ इसको मेरा मन कर रहा है बदलने का इसको मैं नाम दे दिया A, C, M, A, N, T ठीक है इंटर माल दे दिया ये बदल गया आप इसका नाम बदल गया ये देख लिजी आप इसका नाम दुबारा मैं बदलूँगा तो क्या होगा बदल गया ना ये सब techniques है बदलने के ठीक है अब इसका नाम फिर से मैं क्या कर दूँगा A, 2 दे दूँगा तो क्या बदलेगा नहीं बदलेगा है एक बार बदल गया मतलब बदल गया ठेक अब इसको मैं बदल दूँगा ऐसे और फिर बदल के रख दूँगा मैं ठीक है मैं एक टूब मुई देख रहा हूँ था उसमें जो नेता था भात़र दे रहा था बार बार बढ़ा बदल के रख दूँगा, बदल के रख दूँगा, ठीक है, तो ठीक, उसी तरह से मैं भी बदल के रख दूँगा, ठीक है, इन सभी address का नाम है, ठीक है, और फिर यहां पे यह क्या है, इस cell में कुछ भी लिखना है, तो आप यहां पे type कर सकते हैं इसे, तो लिखा जाएगा पे यहां पर आप चाहें तो कुछ लिख सकते हैं ठीक है aşण अ करके सिधा लिखना शुरू करेंगे तो क्या होगा पिछला डेटा हट जाएगा नया डेटा उसमें जो लेकिन एक टू दबा के लिखेंगे तो पिछला डेटा भी रहेगा और आपका जो नया डेटा लिखना चाहरे हो भी एडिटिंग मोड में उपन हो जाएगा यह देखिए हो गया ऐसे ठेक लेकिन ऐसे जाके सिधा लिखेंगा तो हट जाएगा ठीक है यही एक सलका सकते है ठ लेकिन एक दो थोडा सा जो फंक्untsन है उन सब को हम यहाँ पर देख लेंगे ठीक किसी को नहीं दिखाई देता है अगर ये वाला section तो यहाँ पर आये formula bar में click कर देंगे तो गैब हो जाएगा, formula bar में click करेंगे तो आ जाएगा, मैं projector लगाया हूँ तो screen का resolution मेरा कम हो गया, ठीक है तो इसके कराण से मेरे में यह ऐसा दिखा रहे लेकिन आपमें ऐसा नहीं दिखेगा आपमें box की तरह पूरा दिखेगा ठीक है तो ये sum के पहले कुछ समझ लेते हैं formula वगरा कैसे लगाया जाता है ठीक है तो कोई भी function आपको formula आपको लिखना है तो सबसे पहले equal to का sign देना पड़ेगा आपको ठीक है फिर उसके बाद आप कोई भी formula functions लिखिए ठीक है आपसे पूछा जाएगा वाइबा में या optional question वगरा में पूछा जाएगा तो आप बता दीजाएगा कि सबसे पहले formula functions लिखना के पहले equal to का sign देना जरूरी है ठीक है ठीक है और फिर मैं क्या करूँगा इसको पकड़के पकड़के खीच लूँगा ठीक है तो यहाँ 20 तक लिखा गया ठीक है यहाँ पे भी 4 लिख दूँगा ठीक है और फिर क्या हो गया अच्छा यहाँ पे 3 लिखता हूँ मैं लेकिन 2 दूना 4 ही होगा इसलिए मैं यहाँ पे 4 लिख दे रहा हूँ ठीक है इसको भी पकड़के खीच लूँगा ठीक है इधर 4 दूना 8 लिख देता हूँ ठीक है अब क्या हो गया इसको पकड़के खीच लूँगा नीचे ठीक है ऐसा हो जाएगा और इसको लिख देंगा मैं पकड़के खीच लूँगा ऐसे तो 2 का है 4 का है 6 का है 8 का है पता नहीं क्या क्या है नहीं आया हूँ वो इसलिए नहीं आया क्योंकि मैं इधर से भी इसको 2 का टेबल गिनूँगा और इधर से भी किनूंगा ठीक है जो आप कहे रहे हैं वह ऐसा अगर लिखना है तो क्या करना पड़ेगा मेरे को ऐसे करना पड़ेगा ठीक है इधर लिख दूंगा मैं एक इधर लिख दूंगा दो ठीक है भोल गया मैं कैसे लिखूंगा कैसे तो लिखा जाता था मुझे याद नहीं आ रहा है अभी एक लिख दिया इधर दो लिख दिया फिर कैसे लिखो जरा कोई आइडिया दो यहां पे दो लिख दूँगा यहां पे लिख दूँगा चार ठीक है फिर इसको पकड़ के खीच लूँगा ऐसे कहां तक यह जा रहा है दस आ गया यह ठीक है इसको इधर पकड़ के खीच लूँगा तो क्या हो जाएगा यह देखिए ऐसा आप कह रही है क्या हाँ तो यह टेबल बनके रेडि हो गया ठीक है अब टेबल अभी नहीं बनके रेडि है इसको कर दूँगा मैं प्रिव्यू ठी ठीक है तो आपको प्रिव्यू दिखाई देने लगेगा एड हो गया यहां पे देखिए अब इसको मैं बॉर्टर कर दूँगा तो यह टेबलर फॉर्म में दिखाई देगा ठीक है तो यह तो आप जानते हैं मैंने आपको बताया है ठीक है तो यह सब बड़ा आसान काम है ठीक है इसको मैं क्या करूंगा नो बॉर्टर कर दूँगा और डिलीट बटन पर क्लिक करूंगा तो यह क्या बोजाएगा ठीक है माल इसे यहां एक लिखा यहां दो लिखा है यहां तीन लिखा है ठीक है इस सेल का डेटा मेरे को इस सेल में दिखाना है तो क्या करूंगा equal to का sign दूँगा इसको click करके enter कर दूँगा तो यह आ गया अब इसको पकड़के खीच लूँगा ऐसे तो उसका data इसमें आ गया अब यहाँ पे अगर मैं 5 लिखके enter करता हूँ तो यहाँ पे भी 5 आ जाएगा ठीक है तो यह क्या है auto filling ठीक है इस तरह से भी आप filling वगर कर सकते हैं कुछ जोड़ना घटाना है तो आप क्या करेंगे ठीक है एकसल में जोड़ना घटाना है तो equal to का पहले sign देंगे क्योंकि प्रते कुछ भी काम करने से पहले कुछ भी formula लगाने से पहले equal to का sign देना पड़ता है equal to का sign देंगा फिर 5 लिखूंगा फिर प्लस लिखूंगा फिर 5 लिखूंगा इंटर दबाऊंगा 10 आ जाएगा ठीक है फिर इसमें minus का sign देंगा ऐसे तो ये आ जाएगा 0 ठीक है फिर यहाँ पर आऊंगा minus का sign के जगर पर क्या देंगा multiply का sign और यहाँ पे 2 लिखोंगा तो 5 दूना 10 आ जाएगा ठीक है और फिर यहाँ पे यह sign दे दूँगा और enter मार दूँगा तो क्या हो जाएगा 25 आ जाएगा ठीक है यहाँ पे 3 का sign दे दूँगा तो यह आ जाएगा ठीक है आप square समझते हैं क्या windows R और winward enter ठीक है 10 और इसमें 5 लिखोंगा इसको करूँगा ऐसे select और इसमों कर दूँगा shift equal to ऐसे ठीक है तो इसका अगर योग फल निकालना है तो आप क्या करोगे आओगे यहाँ पे equal to का sign फिर 5 का निकाला था मैं क्या निकाला था किसका बोला था 10 का ठीक है तो यहाँ पे 10 लिखोंगा फिर caret sign दूँगा या caret है या पता निका है यह दूँगा फिर मार दूँगा enter तो यह आजाएगा ठीक है divide करना है तो क्या करूँगा equal to का sign दूँगा 10 लिखोंगा फिर इसको divide कर दो किस से 2 से divide कर दो तो 5 आजाएगा ठीक है तो यह plus minus into divide ऐसे होता है ठीक है कुछ ऐसे लिखोंगा कुछ ऐसे कुछ ऐसे कुछ ऐसे ठीक है और इन सब को जोड करके मेरे को यहाँ लाना है तो क्या करूँगा auto sum जो यहाँ पे है इस पे click करूँगा और enter कर दूँगा तो यहाँ पे आ जाएगा या फिर इसको backspace खतम कर दूँगा फिर alt plus equal to मारूँगा और enter मार दूँगा तो यह आ जाएगा और manually मैं अगर लिखना चारूँगा equal to का sign दूँगा और फिर sum function कि किस के लिए होता है जोडने के लिए फिर bracket दूँगा फिर बोड़ा है range बताओ ठीक है तो मैं बोलता हूँ यहाँ से लेकर के यहाँ तक ठीक है मैं ऐसे किया फिर colon का sign दिया फिर इसके बाद ए 5 है ना यह यह वाला silka मेरे को चाहिए तो क्या करूँगा ए लिखूंगा फिर 5 लिख दूँगा 5 bracket बन enter तो यह जोड़ के ready हो गया तो यह auto sum कह लाएगा ठीक है फिर उसके बाद क्या होगा माली जी एक यहाँ है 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 ठीक है एक यहाँ लिखा है इन सब का जोड़ के मेरे को आंसर यहाँ लाना है ठीक है तो equal to का sign दूँगा ठीक है फिर क्या करूँगा यह करूँगा प्लस करूँगा यह करूँगा प्लस करूँगा यह करूँगा प्लस करूँगा इन सब को जोड़ लूँगा मैं ऐसे ठीक है ऐसे पूरे को जोड़ लूँगा ये करूँगा फिर मार दूँगा एंटर तो जोड़ के आगया सब का यहाँ पर ठेक है एक बल्टू का साइन दूँगा स, यू, एम लिखूँँगा ये दबाऊँगा और फिर इन साब को जोड़ लूँगा मैं एसे तो भी जोड़ जाएगा ये ऐसे लेकिन मैं जोड़ूँगा नहीं ऐसे ठीक है तो सम फंक्सन का इस्तेमाल कैसे करना है आप लोग समझ गए नहीं समझे समझ गया नहीं समझे सबसे पहले इक पल्टू का साइन दूँगा सम लिख होंगा ऐसे ठीक है फिर यहां पर कुछ सेल एड्रेस दूँगा ठीक है जैसे ये वन दे दिया ठीक है फिर कॉलन दूँगा इसको बोला जाता है कॉलन फिर जहां तक जोड़ना है ठीक है जहां तक जोड़ना है उसका सेल एड्रेस दूँगा मैं चाहता हूं कि C1 तक जोड़ना है C1 लिख दिया तो ये अपने आप देखे select हो गया अब इसको करके कर दिया enter अब ये 0 आ रहा है क्योंकि इसमें कुछ लिखा नहीं है मैं कुछ लिखूंगा इसमें ठीक है तो ये देखिए उसका जोड़ना शुरू हो जाएगा C तक ही दिया था इसलिए यहां का C तक का ही जूड़ा ठीक है तो ऐसे आप जोड़ घटाओ कर लोगे एकसल में ठीक ठीक ना तो ये सब करना तो आसान का में आप लोग के लिए sum है उसके बाद average है count number है min है max है more function में क्लिक करूंगा तो और ज्यादा function आजाएगा ठीक है count पता दूं क्या है 3 तो है फिर यहां पे equal to कसान दूंगा C O U N T ठीक है tab मारा यहां से यहां तक select किया ठीक है और यह है जो system में formula लगा था वैसे इसमें भी लएगा और enter मार दूंगा तो बोल देगा ठीक है Corona हो गया क्या मुझे समझ में नहीं आ रहा है अब देखिए count function जब मैं किया तो यहां पे अब 0 ही आ रहा है 0 त्वाना नहीं चीए था लेकिन इन सब को जोड़ रहा हो तो 0 ही आ रहा है तो मतलब क्या count function खाली number को count करेगा ठीक है और अगर लेकिन text को count करना है तो क्या करेंगे counter function लगाएंगे तब यह 3 आ जाएगा तो counter function है जो कि इसको भी count करेगा ठीक है यहीं सब है बाकी तो इसमें कुछ है नहीं रखा ठीक है max है mean है ठीक है जैसे max यह हम a x equal to का sign दिया 10, 20, 10, 30 यह दिया enter 30 बोल रहा है क्योंकि maximum number 3 है इसलिए 3 कर दिया ठीक है जैसे माल लीजे 10, 20, 30 इन तीनों मेंसे मेरे को maximum number चाहिए तो मैं क्या करूंगा इसी में आऊंगा और formula को edit करूंगा यहां पे ऐसे ठीक है और इन सब को select कर लिया में ऐसे ठीक है इंटर मारा आ गया 30 क्योंकि maximum number यही है अब maximum के जगा पे मीन कर दूंगा तो यह minimum number काउंट करेगा इंटर मारा इका हो गया मीन ऐसा क्यों हो रहा है यह मैंने कुछ गलत कर दिया क्या मीन होता है मिक्स थोड़ी होता है दिमाग खराब हो गया है मेरा लगता है यह देखिए अब किया तो आगे आपका minimum number ठीक है तो यही है सब मीन, max और पता नहीं क्या-क्या बाकी इसमें कुछ रखा नहीं है ठीक है बाकी और भी कुछ function हो है जैसे sum है, average है इप है, hyperlink account है max है, sign है पता नहीं क्या-क्या है ठीक है सब को देखेंगे बारी-बारी से ठीक है कहां देखेंगे formula वारे में देखनेंगे और फिर माननी जब कुछ projects होगर बनाते हैं ठीक है जैसे attendance होगर को manage करने का कुछ forms होगर बनाए या फिर कुछ और बनाए तो उसमें ज़रुरत पड़ेगा तो हम यूज करेंगे ठीक है यह वाला clear होगया sum अगर, auto sum होगया ना नहीं हुआ पीछे clear ठीक है आप लोग critical कर लीजिएगा आपको काम आएगा यह है कुछ fill के बारे में ठीक है one लिखा, two लिखा ठीक अब इसको मैं इधर पकड़के खिच लूँगा तो fill हो जाएगा और ऐसे मैं कर लेता हूँ यह right fill कर दिया ठीक है series से नहीं fill किया है ठीक है ok series से fill करूँँगा तो ऐसे fill करेगा यह formula को fill जो है किया है ठीक है इधर मैं भी fill करूँगा तो fill कर देगा ठीक है left, right, top, down filling के लिए है जैसे उपर कुछ fill कर लाएं एक लिखा फिर दो लिखा ठीक है चाराओं इसके उपर और fill हो ठीक है तो मैं क्या करूँगा इधर सीरीज वरीज कुछ दिया होगा ठीक है यह लो, नहीं हुआ मजा नहीं आया मेरे को अच्छा यह क्या बोलते, अप फिल में यह आएगा ठीक है, अप फिल किया तो यह आ गया लकिन सीरीज में नहीं फिल किया है यह तो यहीं सब है, auto filling वगर में चलिए, यहां पे मैं एक लिखता हूँ ठीक है और एक को पकड़के खीचूंगा तो यह ऐसे में फिल कर देगा ठीक है यहां में मैं something कुछ भी यह नयामी लिख देता हूँ यहां पे J-A-N-U-A-R-Y जन्वरी का spelling सही लिखा हूँ J-A-N क्या गलत है ना मुझे भी doubt ही हो रहा था J-A-N-U-A-R-Y जन्वरी गलत है यह सही है पक्का मेरे को सही ही लग रहा था लेकिन हम क्या करें लोग confuse कर देते J-A-N-U-A-R-Y क्या करें मेरा अंग्रेजी थोड़ा सा कमजोर है ना M-O-N लिख दूँगा यहां पर लिख दूँगा M-O-N-D-A-Y Monday M-O-N-D-A-Y Monday और भी कुछी दर लिखना चाहिए मेरे को www.google.com ऐसे लिख दिया Google खुलेगा अब इससे ठीक है इसको मैं पकड़के करूँगा इसको पकड़के मैं खुच लूँगा ऐसे ठीक है यह देखिए फिल हो गया अब सेल कॉपी में क्लिक करूँगा तो उसी सेल को कॉपी कर देगा यहां पर याँँगा फिर सीरीज करूँगा तो ऐसे सीरीज में फिल कर देगा ठीक है फिल फॉर्मेटिंग उनली ठीक है मैं कुछ फॉर्मेटिंग कर दे रहा हूँ ऐसे किया ठीक है अब इसको मैं क्या करूँगा यह कर दूँगा इसको मैं यह कर दूँगा यह कर दूँगा ठीक है अब इसको पकड़के खीचता हूँ ठीक है यह हो गया, ठीक है यहाँ पर मैं आऊँगा फॉर्मेटिंग उल्ली फिल करूँगा तो क्या होगा, खाली इसका फॉर्मेट पेस्ट होगा, ठीक है अब यह 12 वाला में यहाँ पर था अब यहाँ पर मैं कुछ लिखोंगा इसको मैं पकड़ करूँगा, ऐसे न यह देखिए फॉर्मेटिंग अब इसके बाद मैं क्या चाह रहा हूँ विदाउट फिल, विदाउट फॉर्मेटिंग तो यह भी ना फॉर्मेटिंग का फिल कर दिया जो कलर वल रथा होगा, अब हो गया बिना format का fill हो गया खाली टेक ठीक है fill day day पे click करूँगा तो क्या होगा खाली ये day फिल हुआ बाकि कुछ फिले नहीं हुआ और ये वाला फिल हुआ ठीक है weekend करूँगा तो weekend वाला बस हो गया Monday से Monday तक Saturday Sunday गायव हो गया ठीक है यही सब है बाकि इसमें कुछ नहीं है fill मन्त किया तो खाली मन्त fill हो गया और ये moon पता नहीं क्या है और ये day और ये नहीं fill हुआ ठीक है बाकि तो इतना ही इसमें दिया हुआ है ठीक है मैं मारता हूँ इसको delete ठीक delete कर दिया उसको ये तो इसी color में fill रह गया इसको कर दूँगा मैं clear यहां से clear राल ठीक है clear क्या है उसको मैं बताऊंगा तो वैजिर में date or time मैंने insert कर दिया ठीक है इसको मैं ऐसे कर देता हूँ इसको मैं ऐसे कर दूँगा ठीक है अब इसको पकड़ा ठीक है अब क्या हो गया 19, 20, 22, 22, 24, 25, 26, 27, 27, 27, 31, 32, 32, 34, 34 तक फिल कर देगा फिल कर देगा न करेगा नहीं करेगा कर देगा 25 तक भी कर देगा 25 तक तो करिया दिया है 32 तक भी कर देगा नहीं करेगा चल यह नहीं करेगा तो खुशी का बात है ठीक है अब यहाँ पे देखिए फिल डे पे क्लिक किया करूँगा तो खाली डे तो by default फिले किया है weekend ते देखिए आखरी वाला जो फिल नहीं करेगा आखरी वाला तो Saturday Sunday मन्त में क्लिक करूँगा तो क्या होगा यह देखिए 19-19 सब में है लेकिन यह जो मन्त इदर है न 11-12-1-2-3-4-5 खाली मन्त फिल किया है date को फिल नहीं किया है मतलब day year को करूँगा तो खाली year को फिल करेगा month को और day को फिल नहीं करेगा खाली year फिल करेगा यही है इसका magic पूरा lockdown खतम होगया corona नहीं हुआ corona होगा तो मज़ा नहीं आएगा वैसे घर मेरे को corona होगा नहीं क्योंकि मैं तुल्सिय और गुरुस जुबाल भी खूट पी लिया था ठीक है आप भी पीलीजी है ठीक है आपको भी कुछ नहीं होगा corona मतलब कुछ नहीं मैं कहता हूँ आप भी कहना शुरू कर दीजी ठीक है तो यही है आपका फिलिंग का अब इसको मैं डिलीट करके खाली इसको फिल करता हूँ ठीक है लंबा पकड़ की खीच लूँगा ऐसे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौदस AM और PM आजाएगा ठीक है इसको यहाँ पे क्लिक करूँगा तो इसमें क्या होगा इसमें तो कुछ फिल करने के लिए बचा नहीं है तो यह कुछ करेगा नहीं यही सब इसमें आ रहा है कॉपी सल कर दूँगा तो यह किसल कॉपी होगा ठीक है यह देट बन चुगा है यह देखे यहाँ पे डेट का साथ यह देट है बन चुगा है मैं इस वाले सीट पे बताता हूँ आपको ठीक है यहाँ कुछ लिखा यहाँ कुछ लिखा ठीक है यहाँ कुछ लिखा यहाँ कुछ लिखा या फिर यहाँ पे भी कुछ लेता हूँ कुछ ज़्यादा टेक्ट रहे तो मज़ा है यहाँ चाहिए तो यहाँ पे जोड़ चाहिए यहाँ पे जोड़ चाहिए या फिर यहाँ पे यहाँ पे मैं ले लूँ तो यहाँ पे लो जोड़ू इंसर्ट हो गया, लेकिन मेरे को ये D वाला नहीं चाहिए, मेरे को खली C तक चाहिए ठीक, तो मैं यहाँ पे लिख दूँगा C जो हाइलाइट हो गया, ठीक यहाँ पे आ गया, अब इसको पकड़ के खीच लूँगा, ये फर्मूला जो है अपने आप फिल हो गया ठीक है, इन सब का सम यहाँ पे आया, इन सब का सम यहाँ पे आया, इन सब का सम यहाँ पे आया ठीक है, एलीज ये, इन सब को मैं मारा D, ठीक, यहाँ पे मैं किया, Alt गवल्टो मार दिया, Enter ठीक है यहां पे भी कुछ होता तो यहां पे जोड़ देता क्योंकि मैं यह Sell भी तो मारना आसाल लगता है मैं उहे मार देता हूं ठीक है अब इसको मैं क्या चाहता हूं उपर फिल करें ठीक है तो यहां पर फिल में क्लिक कर दूंगा तो उपर फिल कर दिया ठीक है उपर फिल करना था तो मैंने उपर फिल कर दिया पकड़ के खीचने के लिए यह आइकन च गया ठीक है इसमें जा रहा है साथ में साथ नहीं जाएगा आप लोग ट्राइब करके देखना आपने ऐपल भी फिल करलूंगा उ्टकने ने form लोगा आ कि यहाँ पे सुदी कर दो को यहाँ पे सबको फिल करूँगा है यहां पे अगर लाना चाहूं तो यहाँ भी तो यह उमीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा फर्मूला ओटा फिलिंग ठीक है तो यह आपको दिक्कत होगा नहीं न होगा होना चाहिए नहीं आपको कुछ होगा तो बताइएगा आप रेक्टिकल कर लेजिए ठीक है अब यहाँ पे मैं कुछ ऐसा कर दिया यहाँ पे मैं कुछ ऐसे कर दिया ठीक है यहाँ पे करसर लाया यहाँ पे क्लियर पे क्लिक दिया I'll clear करूंगा, तो सब कुछ clear कर देगा, by default कर देगा, ठीक है, यहाँ पे click करूंगा, तो क्या करेगा, खाली format को clear करेगा, जैसे जो मैं color किया था, और color को हटा दिया, फिर इसमें आके format clear मैं करूंगा, तो clear कर देगा format को, ठीक है, फिर सब format मैं किया, और फिर यहाँ पे आया अब यहाँ पर content clear में click करूँगा तो खाली content delete होगा format नहीं ठीक जैसे clear कर दिया लेकिन जो color थाओ color रह गया ठीक है delete comment clear comment है जैसे माल लिजे मैंने यहाँ पर कुछ comment जैसे right click किया insert comment पर click कर दूँगा मैं यह है कुछ किया ऐसे enter ठीक है अब यहाँ पर mouse आ रहा है तो cursor आ रहा है इस comment को मैं delete करना चाहरा हूँ तो right click करके यहाँ पर comment को delete कर दूँगा मैं लेकिन यहाँ से भी आ करके clear comment को click कर सकता हूँ अब hyperlink को भी वहाँ पर clear करने का दे रहा है आप sir कैसे जैसे माल लिजे www.acmant.com inter hyperlink यह बन गया अब मैं इस पर click करूँगा तो website खुलेगा लेकिन अभी internet वगरा कुछ है नहीं इसलिए यहाँ पर mouse लाऊंगा यहाँ पर आऊंगा और hyperlink में clear कर दूँगा तो hyperlink gap को आपी clear only hyperlinks yes formats को भी यह देखिए gap हो गया format भी अब ठीक है पहले सिर्फ hyperlink खटा था अब format भी गया हो गया ठीक है तो यह है clear का functionality ठीक और आप और इसमें कोई दिक्कत है तो बताईए कोई दिक्कत है क्या नहीं है आगे चलें चलूँ आगे नहीं चलो चलें कुछ हाँ या ना कुछ बताओगे क्या थोड़ा तेज बोलिए क्या कुछ बोलना है नहीं बोलना है नहीं बोलना है ठीक है यह है सोल्स का और फिल्टर यहां पर मैं एक टेबल बनाँगा एक ठेक, बन गया, इसमें नाम लिख दूँगा, कुछ में, ठेक है, कुछ नाम बताओ, मित, कलास क्या है, D.C.A., प्लम्बर क्या है, 1, एड्रेस क्या है, I.N.D.I.A., फिन कोड क्या है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठेक है, मैं दो चार्टों ऐसे भी बना लेता हूँ, बॉर्डर, ठेक है, यह बॉर्टर में माउस से गया ना, आप चाहो तो Alt बटन के साथ भी जा सकतो, Alt बटन के साथ एक्सेस करना पताया था ना? Alt दबाओ, फिर H दबाओ, तो H वाले में पहुँच गया, बॉर्डर में B है, तो B दबाओ, अब A वाले में आल बॉर्डर है, तो यह दबा दो तो आल बॉर्डर हो जाएगा ऐसे, ठीक है, ठीक उसी तरह से अमित के बाद लिख देता हूँ, सुमित, यह है, P, G, D, C, A, ठी I, N, B, I, A, 5, 4, जो भी हो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ठीक है, यह आ गया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, यह 6 अंका होता है, सुमित के बाद कोई और नाम बताओ, कोई और नाम बताओगे, नहीं बताओगे, कोई नाम बताओ तो और दो चार लिख लो में, मोहन, इसको कर देता हूँ, D, C, A, 3, यह भी इंडिया से है, और सूरज, D, C, A, 4, इंडिया, कुछ भी फिन कोड में डाल दूँगा, ऐसे, इसमें एक अंक जादा कर दिया, मैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है, अब क्या करना है मेरे को, यह हो गया, इसको टेबल का फॉर्मेट बढ़िया देते हैं, मज़ा आए थोड़ा, ठीक है, आगया यहाँ पे मैं, अब यह फिल्टर का क्या मतलब है, ठीक है, मैं कंट्रोल जेड बार के नॉर्मल टेबल रखता हूँ थोड़ा सा अब यह आगया, ट्रिलेक्ट किया हूँ, यहाँ पे बोल रहा है, सॉर्ट करो, ठीक, अब सॉर्ट ए टू जेड या जेड टू यह, मैं कर देता हूँ, सॉर्ट ऐसे, तो यह इससे हुगा, ठीक है, आमित डीसीये में है, याद रखिएगा आप, इसको पकड़ूंगा मैं, और नेम से कर द अधिक है, अधिक है, तो यह इस तरह से आप सॉर्ट कर लोगे, मैं चाहता हूँ, रोल नंबर वाई सॉर्ट हो, ठीक है, तो control shift उपर वाला arrow और shift के साथ अप arrow करूँगा तो select हो गया आप उपर उपर फिर यहाँ पर आया sort कर देता हूँ A to Z ऐसा expand the section sort यह देखिए 1 2 3 4 sort हो गया ना तो यही है sorting यह फिर इसके बाद यहाँ पर लिखा है filter यहाँ पर आऊँगा ठीक है फिर कर दूँगा filter ठीक है तो सभी में filter लग गया जब मैं table बनाया था तो उसमें भी filter लगा था ना अब मैं class के साथ filter करना चाह रहा हूँ कर दूँगा इसको ऐसे कर दूँगा ऐसे तो इसमें क्या दिखाएगा बोलेगा कि खाली DCA वाला filter करो फिर मैं चाह रहा हूँ कि सिर्फ PG DCA वाले कितने हैं वो दिखाओ तो यहाँ पर ऐसे दिखा देगा सिर्फ PG DCA वाला दिखेगा ठीक है तो यही है आल पर क्लिक करके OK कर दूँगा तो यह है यह यह filter ठीक है तो यही आपका filter है बागे कुछ रखा नही है ठीक है कस्टम फिल्टर्स वगर अभी लगा सकते हैं इसमें कस्टम फिल्टर पर जाके ठीक है जैसे माल लो आप की रोल नंबर है रोल नंबर का क्या करो वैल्यू के आधार पर सौट करो और कैसे smallest to large है ठीक है कर देगा OK ठीक है smallest to large हो गया यह पहले से वही था वही था पहले से चलो कर दूँगा ऐसे कर दूँगा OK यह देखे बदल गया ठीक है एक कस्टम फिल्टर में पढ़ा था क्या दिमाग खराब हो गए है या फिर नेम से सौट करो तो यह हो जाएगा on value इसमें सेल के color से भी होगा font color से भी होगा यह से भी होगा पर मुझे value ज्यादा पसंद है इसलिए मैं यह कर रहा हूँ पिन कोड से भी सौट होगा address से भी सौट होगा सभी से सौट हो जाएगा यह ठीक है my data has header यह वाला click रहेगा तो ऊपर को header मानेगा यह ठीक है तो यह सौट वगा रहे है ठीक है तो यह sorting में तो आपको तकलीफ है नहीं होंगे न यहाँ पर मैं नन भी कर सकता था लेकिर मैं नन नहीं किया ठीक है तो यह सौट समझ में आ गया ओटो सम समझ में आ गया फिल समझ में आ गया यह आ गया समझ में ठीक है इसमें कोई दिक्कत तो नहीं होगा ना किसी को होगा ऐसा कोई चीजें जो आप लोगों को समझ में न यहां आया हो आगया है सारा समझ में अच्छा यह फाइल वाला में आपनों को बताया था नहीं बताया था नहीं बताया सेव है सेवैज है ओपन है क्लोज है जो MS Word में पड़े थे 2007 में वही है ठीक है रिसेंट में वही दिखाएगा निव में नया बनेगा एक्सल प्रिंट में प्रिंट होगा सेव सेव एंड सेंड है सेव में क्लिक करेंगे तो यहां पे सेव कर लेंगे पीडियप में भी यहां पे सेव हो जागा बिना कोई third party software यूज किये ठीक है option में जाएंगे तो कुछ advance हो गए रहे है जैसे color वगर का इसको मैं थोड़े दिर में बताऊँगा थोड़े दिर में नहीं इस सब के बाद बताऊँगा advance वाला option ठीक है अच्छा एक चीज मैं बताना भूल गया यह जो है न auto filling आप custom भी बना सकते हो ठीक है जैसे माल लो ए लिखा बी लिखा अब इसको पपड़ के खीच लूँगा ठीक है shift के साथ arrow दबाया तो select हो गया खीच हूँगा तो यह भी यह भी आ रहा है ठीक मैं चाहता हूँ कि यह भी cdj तक लिखा जाए तो प्या होगा बन जाएगा यह कैसे बनेगा यह advance वाला option है ना वहीं पर जाके बनेगा आप लोग खुझ के बना लोगे क्या है मैं सब में click कर रहा हूँ जो है ठीक है और आप लोग समझ जाना देखके ठीक है आप लोग इसमें से खुझ के बनाना थोड़ा कश्ट करना मेहनत करना और जो है नहीं बनाओ गए तब तो हम बताइबे करेंगे आखरी में ठीक है अपडेट बाकी पिछला में किसी को कोई problem समस्या है नहीं है नहीं है है बताओ जरा सब चुप चाब कुछ बोलोगे तो मुझे समझ में आएगा चुप रहने का मतलब कुछ भी हो सकता है ठीक है कुछ भी हो सकता है ना तो इसलिए बोलोगे तो मुझे समझ में आएगा यहां से आप quick access bar वगर हो कर सकते हो कुछ अइज वगर हो ठीक है तो यह सब जो है बड़ा आसान चीज़े है ठीक है आप लोग कर सकते हो यह सब कुछ ठीक है मैं बंद कर देता हूँ आप लोग इसमें खोजना आप लोग को मिल जाएगा custom list ठीक है या custom autofill होगा ठीक है मिल जाएगा ठीक है आप लोग को नहीं मिलेगा तो बोलना कि हमको नहीं मिला तो मैं यहीं बता दूँगा कैसे होगा ठीक है ठीक न, आप लोग तो समझी गए होगे कि कहां से मिलेगा आप, इतना मैं आप लोगों को हिंट दे दिया, ठीक है, समझ में आ गया कैसे होगा, कस्टम लिष्ट कैसे बनेगा, ठीक है, तो बाकी आप लोग समझदार हो, अब इससे ज़्यादा तो मैं कुछ नहीं हिल्प होगा, आप लोग समझ जाओगे, समझदार हो, इतना करने के बाद भी अगर कस्टम लिष्ट आप से नहीं बना तो बताला ठीक, ठीक है, तो आगे चलें और, यह फाइंड वगर आपको देख रहे हो आप लोग, तो यह फाइंड वगर वही है, जो MS वर्ड में था, बाकी GoTo, Find है, Replace है, GoTo है, यह वही है, जो MS वर्ड में था, Find, GoTo, Replace, ठीक है, उसके बाद यह फ्रा है, वह फर्मूला है, कमेंट्स है, कंडिशनल फॉर्मेटिंग को Find करेगा, ठीक है, Content को Find करेगा, Data Validation को Find करेगा, ठीक है, वही वाला है, कितना, 12-40 हो गया, क्या, और पढ़े आप बाकी अगले दिन पढ़ेंगे अगले दिन पढ़ेंगे ठक गए चलो ठक गए तो बहुत दुख का बात है कि आप लोग ठक गए ठीक है चलो बाकी कल देख लेंगे क्या क्या कल देख लेंगे कल इसमें जो है वो देख लेंगे और पेश्ट वगरा को देख लेंगे कल तो मैं आउंगा नहीं, ठीक है, मंडे को देख लेंगे, ठीक है, तो ठीक है, आप लोग जाईए, ब्रेक्टिस करिये, मैं जा रहा हूं, कुछ काम करने, ठीक?